हालो एव्डिवान, वेलकम टुकोषर क्लासिस आज किस वीडियो में हम बात करेंगे एनाई उस के इंगले सब्जेट के बारे में तो आपके एक्जाम अपरेल में हैं या ओक्टूबर में हैं सब भी बच्चे इस वीडियो को देख सकते हैं क्योंकि यहां पर मैं आपको क्वालिटी वीडियोज प्रोवाइड कराती हूँ आपने अगर मेरी एक वीडियो देखी होगी वन आर की तो उस में मैंने आपको कॉशिं पेपर भी कराया है मतलब पूरा कोशिं पेपर इसको समझाया है किस तरीके से आप ट्रिक्स के साथ में उसको असानी से सॉल्व कर सकते हैं। अपने वह वीडियो नहीं देखी तो आप उस वीडियो को जबूर देखें उसका थम्नल ये है एं लिंक आपको दिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यह वीडियो स्टार्ट कर लेते वो कोशन में आपको सॉल्व करके भी दिखाऊंगी। किस तरीके से आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। आट कर लेते हैं, इसक्रीन पर देख लेते हैं हमारे कोशन्स। यहां पर कुछ आपको फिल करना होता है। कैसे कर सकते हैं आसानी से किस क्साइब को कोशन पूछ बच्चों को गिना जासकता है कि क्लास में कितने स्टूवेंट हैं तो जहां पर काउंट किया जा सके तो उनको बोलते हैं इनकी कितने 묵ह मतलब इनकी जिसको तोला जा सकता है ठीके जिसको तोला जा सकता है प्राइज को सकते है लिकिन आप को सिलिखा होगे कि हैं कि इस तरीके से च리GU को जब हम बताते हैं टाइमिंग में बतानी होगी तो हम वेन का यूज़ करते हैं अब इससे रिलेटर हमारे कुछ कोशन बनते हैं उनको देख लेते हैं देखे आपको इस तरीके से लिखा हुआएगा कि इन दियां से समझना है कैसे करेंगे राधा यहाँ यहां पर इसका सही तरीका है आपसे उसका पूछा पूछा उसका आंसर यह करना सिसे लिखा शीला बोल रही है खिسم और स्रसकाइम नाम शीला तो कंशिंगा होगा राधध ने इससे क्या पूछा होगा ? जो यह बोल लिया कि मेरा नाम शिला है तो सिंबल सी बात है कि तुम्हारा नाम क्या है ? तो यहां पर क्या आएगा ? what is your呢? ठीकрем wysってる याएब कि आप राधा फिर दूसरा question कर रही है शीला से तो शीला बोलती है कि I live at तिलक नगर यानि कि मैं तिलक नगर में रहती हूं तो अब इसने क्या question पूछा होगा तो अगर यह इसका reply करें कि मैं तिलक नगर में रहती हूं तो simple सी बात इसने क्या पूछा होगा कि where do you live ठीक है यह आपको यहां पर फिलिंदा blanks में सिर्गे से question पूछने है तो what means कि क्या आपका नाम क्या है where do you live अप कहां रहते हो ठीक है तो यह हमारे सब यही वाले आपके यूज हो रहे हैं आप देख सकते हैं यही जीजे इसमें यूज होंगी ठीक है and next हमारा module से related आएगा उसको भी आप जरूर करें वो भी important है ठीक है उसके बाद में यहां पर शीला फिर reply करें कि I read in 10th class आप देखो शीला बोल रही है कि मैं 10th class में पढ़ती हूं तो राधने से क्या सवाल किया होगा राधने पूछा होगा कि in which class do you study यह in which class do you read तो in which class do you read ठीक है आप कौन सी class में पूज़े ला कौन सी class तो in which class do you read यानि कि इसका आणसर है कि I read in 10th class तो इस तरीके से आपको इसके आपसे बन सकते हैं आपको इनकी Hindi मिनिक पता होने चाहिए ताकि आप आसानी से इसको करके आ सके अब दूसरे डाइप को जो गोशन बनता है वह आपका बनता है आपके model words ह तो यहां पर आपके will shell तो सभी बच्चों को आई हो पता है कि will shell क्या होते हैं sentence में future वाले में आपको will shell मिलता है मैं कल जाओंगी तो I will I shall go to school tomorrow ठीक है तो देखिए will है वो सभी subject के साथ में यूज किया जाता है लेकिन shell जो है वो सिरिफ I और we के साथ में यूज किया जाता क्या है कि मैं I school जाओंगी है मैं यह जरूर मज्स का मतलब होता चाहिए यानि कि तुम्हें करना चाहिए तुम्हें Huszam चाहिए ये मौ longer जाता है यहज का करना चाहिए लेकिन जरूर करना चाहिए मिसमें यहाँ पर आ आपको जू और अपको आपको इ क ahí के how् içer होा रोड के मतलब नहीं करना है इसका हुआ को नहीं करना है नौर्मल तरीके से कर रहे हैं कि शुडब का मतलब होता है होना चाहिए ठीक है you should be there आपको वहाँ होना चाहिए ठीक है होना भी ठीक है अभी sentence को देखेंगे can मतलब ability बताता है योग्यता बताता है like I can teach मैं पढ़ा सकती हूं यह मेरी ability है ठीक है permission like like हम अगर किससे call पर बात करते है can I talk to राणी, ठीक है तो क्या हम मैं राणी से बात कर सकती हूं इस तरीके से हम can का use कर सकते हैं और वहीं could की अगर बात की चाहिए तो पास्ट में आज जाता है ability बतानी हो past में ठीक है कि मैं मैं दोड सकती थी ठीक है तो इस तरीके की abilities होती हो वहाँ पर could का use हो जाता है permission के लिए किटS के रिज़ा लूँ dit कोई कुट का यूज करते हैं में मतलब alarm पर्मिशन होता है जब थे तो मैंत्य चेक्रमिशन कुई और यूज करेगा फोर्मि बिच्चा अगर क्वलास में जाएगा तो क्लास पर मिश्चन के सामने मोद नहीं हो तो इस तरीके से वह यहां पर इसके यूज किया जाते हैं अब इससे बनने वाले sentences को देख लेते हैं तो देखें यहां पर हमारे पास sentence है यहां पर दिया रहा होगा इस तरीके से आपको कि complete the following dialogue by filling in the blanks with suitable words and the first one has done as an example और पहला वाला आपके करके दिखा रहा है यहन की पहला वाला आपके लिए करा हुआ है जैसे कि नितिन बोल रहा है कि I need to go barely मुझे मतलब barely जाने की जरूरत है मुझे barely जाना है तो tell me मुझे बताओ if I can go by bus तो मुझे बताओ कि क्या मैं बस से जा सकता हूँ ठीक है तो उसका friend बोलता है कि you आप दो कहाँ पर उसके आना वो पूछ रहा है कि क्या मैं जा सकता हूँ तो आपको इसका reply क्या करना होगा you can मतलब हाँ आप जा सकते हो you can आप जा सकते हो but you should go by train आपको train से जाना चाहिए तो नितिन कहता है कि I agree यानि कि मैं आपकी बास से सहमत हूँ but dash reach barely before evening because I have to attend a wedding but I must I agree मैं आपकी बास से सहमत हूँ but I must but I must reach barely before evening because I have to attend a wedding यानि कि मैं आपकी बास से सहमत हूँ लेकिन मुझे जो है वह barely evening से पहले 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 पहुंचना है यह compulsory है क्योंकि मुझे wedding attain करनी है तो यहां पर must है कि ऐसा नहीं है कि नहीं पहुंचिंगे तो चल जाएगा कोई coaching की जरूरत है can I join your study center after the school arts यानि कि क्या मैं आपके study center को join कर सकता हूँ school arts के बाद में तो teacher बोलते है you can अदुको simple सी बात है teacher क्या बोलेंगे student को हाँ तुम कर सकते हो join ठीक है तो रेबिन बोलता है कि I will क्या बोलेगा I will यानि कि I will be attending the class regularly यानि कि yes मैं regular class attend करूंगा ठीक है तो इस तरीके से आपको जो है आसानी से गेन कर सकते हैं तो इससे अलग भी मैंने वीडियो बनाई हुई है उस वीडियो का आप जरूर देख लें उससे आपकी बहुत हैल्प होगी और इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें बैल एकन को प्रिस कर लें चलिए मिलते हैं हमारी नेक्स वीडियो में थैंक यू बोची